Hello guys, welcome to CAREER MEDIA once again. My name is Gulshan Jha. Friends, कल Supreme Court में को, कोर्ट केस की हियरिंग थी और जो हियरिंग थी वो इस वजह से थी क्योंकि स्टूडेंट्स ने कोर्ट केस किया था कि राउंड टू काउंसलिंग में जिनके पास सीट है या जिन्होंने सीट ली है उन्हें Mopup Round से डिबार्ड किया जाए, उन्हें Mopup Round में अ, जो अलाउ नहीं किया जाए, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा सीट ब्लॉकिंग होगी और जो न्यू स्टूडेंट्स हैं उनको सीट नहीं मिलने मिलेगी। एक ही स्टूडेंट जो है वो हर जगह सीट ले लेंगे तो सीट ब्लॉकिंग के जो चांसेस है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो जो स्टूडेंट की तरफ से कोर्ट केस की गई थी वो बिल्कुल सही बात पे की गई थी, क्योंकि जो Special Round काउंसलिंग हुई उसकी एफ ए क्यू के क्वेश्चन नंबर फोर में ये चीज़ें मेंशन की गई थी कि अगर आपको सीट मिल जाती है तो आप विद फॉरफीचर आगे बढ़ सकते हो। उस पर कुछ क्लैरिटी नहीं दी गई थी and that is why students जो हैं उन्होंने ये कोर्ट केस किया था। जब ये कोर्ट केस की हियरिंग हुई कल तो उसकी Supreme Court की तरफ से क्लियर ऑर्डर आ चुकी है। अब आ, कल ही इसकी ऑर्डर आ चुकी थी और इस ऑर्डर के तहत अगर स्टूडेंट को Special Round काउंसलिंग में सीट मिली है, वो उसे लेना चाहते हैं तो वो उसे ज्वाइन कर सकते हैं, और अगर वो उसे ज्वाइन करते हैं तो उनकी काउंसलिंग वहीं पे ख़त्म हो जाएगी। That means कि वो मॉपअप में नहीं जा पाएंगे। एक शॉर्ट स्टेटमेंट में मैं आपको बताऊं तो राउंड टू काउंसलिंग तक जिन्हें सीट मिली हुई है वो Mopup Round काउंसलिंग में नहीं जा सकते। इसके अलग-अलग तरीके हैं। इसके इसे जो Supreme Court ने कहा है वो किस तरीके से कहा है कि एक अपॉर्चुनिटी उन स्टूडेंट को भी दी गई है जिन्होंने सीट रहते हुए Special Round काउंसलिंग को अटेंड किया है। सबसे पहले तो इस ऑर्डर को थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। इस ऑर्डर में दिया गया है कि अगर आपको वन, अगर आपने, अगर स्टूडेंट ने Special Round काउंसलिंग अटेंड किया है, उन्हें वो सीट, कोई सीट मिली है, वो उस पर ज्वाइन करते हैं तो वो उनकी फाइनल सीट होगी, लास्ट सीट होगी। अगर उस स्टूडेंट ने कहीं और भी राउंड टू तक कहीं और किसी, मत ऑल इंडिया कोटा के राउंड टू काउंसलिंग तक कोई उनके पास कोई सीट थी तो वो सीट जो है वो अ, उनकी कैंसिल हो जाएगी और वो सीट खाली आ जाएगी Mopup Round में। ये फर्स्ट पार्ट है ऑर्डर की। दूसरी पार्ट है कि अगर वैसे स्टूडेंट जो जिन्हें जिनके पास ऑलरेडी सीट राउंड टू काउंसलिंग तक थी और उन्हें अब Special Round काउंसलिंग में भी सीट मिली है, तो उनके लिए भी एक अपॉर्चुनिटी दी गई है कि आप वापस अगर इस, इस वन फोर्टी सिक्स सीट्स जो Special Round काउंसलिंग वाली सीट को अगर आप नहीं लेना चाहते हो तो आप वापस अपने पुरानी सीट पर जा सकते हो, ये आपकी मर्ज़ी है। तो उन स्टूडेंट्स को भी एक अपॉर्चुनिटी दी गई है, क्योंकि जो वन फोर्टी सिक्स सीट्स जो थी Special Round काउंसलिंग में वो अच्छी सीटें नहीं थी, वो अच्छे हॉस्पिटल्स नहीं थे, वो मोस्टली एन डिप्लोमा की और डीएनबी की सीट्स थी। तो ऑब्वियसली जो स्टूडेंट्स ने चॉइस फिलिंग की थी वो कुछ इस तरीके से की थी कि वो उनको सीट मिल जाएगी तो वो छोड़ करके आगे Mopup Round में चले जाएंगे। बट अब वो ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि Supreme Court की ऑर्डर आई है। Supreme Court के ऑर्डर आने के बाद उन स्टूडेंट्स को एक मौका दिया गया है कि अगर आप अपनी 146 सीट्स जो Special Round counselling है उस सीट से सेटिस्फाई नहीं हो तो आप अपनी जो पुरानी स्टेटस है, करंट स्टेटस, उस पर आप वापस जा सकते हो। राउंड टू काउंसलिंग में जो सीट थी आपको मिली थी, जो आपने हेल्ड किया था, उस पर आप वापस जा सकते हो। तो ये इस ऑर्डर की दूसरी बात है। तीसरी बात ये है कि जो इम्पैक्ट होगा वो क्या होगा कि जो 146 सीट्स हैं उसमें मोस्टली 99% सीटें जो होंगी वो अप, नाइन, 95, 96% सीटें जो होंगी वो अप्रॉक्सीमेटली वो खाली ही जाएंगी और वो Mopup Round में ही आएंगी, राइट। जिन स्टूडेंट को first time Special Round counselling में सीट मिली, मतलब किसी उससे पहले उनको सीट नहीं मिली थी, राउंड टू या राउंड वन में सीट नहीं मिली थी बट Special Round counselling में सीट मिली, उनके साथ क्या है कि वो इस सीट को छोड़कर एग्जिट विद फॉरफीचर लेकर के Mopup Round में दोबारा से रजिस्ट्रेशन करके Mopup Round अटेंड कर सकते हैं। लेकिन एक कंडीशन है कि उन्हें इससे पहले उनके पास कोई सीट नहीं होनी चाहिए। अगर उनके पास इससे पहले कोई सीट होती तो वो फिर Mopup Round में नहीं जा सकते थे। बट अगर उनके पास कोई सीट नहीं थी और, और उसके बाद उन्हें Special Round counselling में सीट मिली तो वो इस सीट को छोड़कर एग्जिट विद फॉरफीचर लेकर के वो आगे Mopup Round में जा सकते हैं। इसका इम्पैक्ट क्या होगा, जैसा मैंने आपको फर्स्ट पॉइंट बताया कि इसका इम्पैक्ट ये रहेगा कि जो 146 सीट की Special Round counselling हुई उसमें ज़्यादातर सीटें जो है वो खाली रह जाएंगी। एक दो तीन सीट हो सकता है कि दो तीन सीटें हो सकती है कि स्टूडेंट उस पर एडमिशन ले ले, बाकी सारी की सारी सीटें खाली रह जाएंगी और वो सीटें चली जाएंगी Mopup Round counselling में। तो Mopup Round counselling में एक तो ये सीटें आ रही है और दूसरी बात कि राउंड टू काउंसलिंग में जिसके जिसके पास भी सीट थी वो स्टूडेंट्स Mopup Round के लिए एलिजिबल नहीं है, चाहे वो स्टेट हो चाहे वो ऑल इंडिया हो। तो वो स्टूडेंट्स भी जो है जो ब्लॉकिंग हुई थी, क्योंकि लास्ट, लास्ट टाइम जब हमने मॉपअप में देखा था, इससे पहले जो मॉपअप हुई थी तो उसमें बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी थे जिनके पास सीट होते हुए भी वो Mopup Round counselling में उन्होंने पार्टिसिपेट किया था, राइट, स्टेट में सीट लेकर के वो मॉपअप में गए थे। तो उन स्टूडेंट्स को भी फिल्टर आउट किया गया है। तो अब जो है, अब कट ऑफ जो है वो बिल्कुल जो कट ऑफ है उसके लो आने के चांसेस हैं, लो आने के चांसेस हैं मतलब पॉजिटिव जाने के पूरे पूरे चांसेस हैं। तो ये जो एक ऑर्डर दी गई है Supreme Court की तरफ से, ये मुझे लगता है कि बहुत अ, अ, बहुत जेन्युइन ऑर्डर दी गई है, जिसमें मौका न्यू स्टूडेंट को भी दिया गया है जिन्हें सीट इससे पहले नहीं मिली थी, मौका उन स्टूडेंट को भी दिया गया जिन्हें इनसे इससे पहले सीट मिली थी, उन्हें भी एक ऑप्शन दिया गया कि आप अगर चाहें तो 146 सीट में से अगर आपको मिलती है सीट तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हो, और अगर उसको ज्वाइन नहीं करना चाहते हैं तो आप अपने पुराने सीट ले सकते हैं। और जिनको नहीं मिली है सीट और उससे पहले उनके पास सीट थी, उनको वापस से अपनी पुरानी सीट ज्वाइन करनी होगी। और राउंड थ्री के लिए जो ब्लॉकिंग है उस ब्लॉकिंग को भी कम कर दी गई है। तो जो ऑर्डर है वो अपने आप में बहुत ही लेजिटिमेट है, बहुत ही जेन्युइन ऑर्डर है, जिससे कि हर एक तरह के स्टूडेंट्स को बेनिफिट दी गई है, हर एक तरह के स्टूडेंट को मौका दिया गया है। दैट्स ऑल फॉर टुडे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए have a nice day, thank you so much.